हेलो फ्रेंड्स, मैं Shweta Oberoi, astrologer, numerologist, vastu specialist Delhi से। आज हम बात करने वाले हैं बुध की। बुध जीवा के कारक हैं, स्किन के कारक हैं। हमारे बीच, शरीर के बीच में जितनी भी नसें हैं उन सब के कारक बुध हैं। जितने भी प्लांट्स जिनको सहारा देके खड़ा करना पड़ता है वो सब बुध के अंतर्गत आते हैं, जिसे हम बेलें कहते हैं। तो जैसे हड्डी में, जीभ में हड्डी नहीं होती, उसी तरह से वो प्लांट्स जिसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है अपने आप का वजन उठाने की, वो सब इसी के अंतर्गत आते हैं। बुध जीवा का कारक है, बिजनेस का कारक है। आपकी ज़ुबान, जब आप किसी से कोई कमिटमेंट करते हैं उसे पूरा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इसका पूरा श्रेय जीवा को जाता है, बुध महाराज को जाता है। अगर आपका बुध शुभ है तो आप अपनी कही बात को पूरा कर पाएंगे, और अगर आपका बुध खराब है तो आप अपने आप से किया कोई कमिटमेंट या किसी और से किया कोई भी कमिटमेंट पूरा नहीं कर पाएंगे। ये खराब बुध की निशानी है। जब स्किन प्रॉब्लम हो, खराब बुध की निशानी है। नसों में प्रॉब्लम हो, जॉइंट्स पेन हो, स्किन प्रॉब्लम बार बार हो रही है तो समझ लीजिए बुध खराब है। जब बेटियां कहना ना माने तो समझ लीजिए बुध खराब है। जब बहनें अपने घर में खुश ना हो, बुआ अपने घर में खुश ना हो, सुखी ना हो, तो समझ लीजिए बुध खराब है। ये सब बुध में आते हैं। अब बात करते हैं कि उनका प्रभाव कैसा है। बुध एक ऐसा ज़िद्दी प्लेनेट है जो अपनी ही राशि में जाकर उच्च का कह होता है। मतलब कि एक ऐसा ज्ञान है बुध जिसका कोई सर पैर नहीं है। मतलब कि सुनी सुनाई बात को आप कह दो, ये ज्ञान है उसका। उसके ज्ञान में उसका एक्सपीरियंस नहीं है। बुध वाले चपल हो सकते हैं, दूसरे की बातों में आना उनकी नेचर में है। जिसके साथ बैठते हैं उसके जैसे हो जाते हैं, चाहे वो अच्छा है बुरा है, जबकि वो एक राजकुमार है, लेकिन वो उसकी जो प्रवृत्ति है बैठने की, राहु के साथ शनि के साथ, वो उसको उसकी क्वालिटी को ख़राब करते हैं। आप देखते होंगे कि बहुत ही रिच फैमिलीज़ के जो बच्चे होते हैं उनके फ्रेंड्स हमेशा डाउन मार्केट टाइप होते हैं। ऐसे ही राजा है, वो राजकुमार है। अब राजकुमार को किसी और से बात करने की क्या ज़रूरत है, लेकिन राजकुमार एक ऐसा अड़ियल राजकुमार है जिसे एक्सपीरियंस नहीं है, जिसे अनुभव नहीं है इस बात का कि वो एक राजकुमार है, उसे क्या बोलना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस तरह के आचरण करने चाहिए। हाँ, अगर उसका गुरु प्रबल है तो गुरु बुध अच्छा हो जाएगा। जिस तरह से बेलों को खड़ा करने के लिए एक डंडे की ज़रूरत होती है, फिर उसके ऊपर लपेट दिया जाता है, उसी तरह से बुध को भी गुरु के ज्ञान की ज़रूरत होती है। जब तक गुरु उसका मार्गदर्शन करता रहेगा वो चलता रहेगा। जहाँ उसका मार्गदर्शन हटा वो कोई ना कोई बेवकूफ़ी कर बैठेगा। ये बुध की प्रवृत्ति है। आप समझिए कि एक मटका है, नीचे से गोल है, आप उसे पानी का भर दीजिए, वो कभी इस तरफ लुढ़केगा, कभी इस तरफ लुढ़केगा, वो स्टेबल नहीं होगा। जब उसके नीचे एक चिकोर, जिसे हम चापड़ी कहते हैं पंजाबी में, तो, तो कोई उसको छिक्कू कहता है, जब वो रख दिया जाता है तब घड़ा बैलेंस हो जाता है। यही बुद्ध की प्रवृत्ति है कि जब उसे गुरु का ज्ञान मिलेगा तब वो बैलेंस हो जाएगा। तो बुद्ध वालों को चाहिए, जिनका बुद्ध खराब है, वो बड़ों के कहने अनुसार ही अनुसरण करें। जहां वो अपनी चलाएंगे नुकसान कर बैठेंगे। ऐसे लोगों के छोटी उम्र के मित्र बड़े हो जाते हैं आसपास। ऐसे आप बच्चे देखोगे जो अपने से छोटे छोटे बच्चों के साथ खेलना खेलना पसंद करते हैं, उनको यही पसंद है, क्योंकि बुध की पहली मिथुन राशि थर्ड हाउस में आती है। थर्ड हाउस छोटे बहन भाई, छोटी उम्र के मित्र, और ऐसे में ये दुश्मन भी बना लेते हैं, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में छठे भाव में पड़ती है कन्या राशि। अब कन्या राशि में जब वो मित्र ऐसे बनाएगा, बिना सोचे समझे मित्र बनाएगा, तो वो कहीं ना कहीं उसके लिए दुश्मन बन जाएंगे, उसके हानि के कारण बन जाएंगे। तो बुध वालों को चाहिए कि वो जब भी कोई अपने जीवन में फैसला लें तो बड़ों का अनुभव ज़रूर लेकर चलें, अन्यथा उनको जीवन में कहीं ना कहीं परेशानी आएगी ही आएगी। अब बात करते हैं कि राशि अनुसार इनका गोचर कैसा रहने वाला है। मेष राशि वालों के लिए पहले ये उच्च राशि में थे, अब ये अपने मित्र शुक्र की राशि में आ गए हैं, तुला की राशि में। जैसे अपनी राशि में उच्च के थे, अपने मित्र की राशि में भी ये बड़े खुश रहते हैं, क्योंकि शुक्र के साथ इनकी खास मित्रता है। अब ये सेवन्थ हाउस में आ गए हैं। छोटे बहन भाइयों का कारक हैं, दुश्मनों का, रोग का भी कारक हैं, और स्पाउस के घर पे आ गए हैं। अब ये थोड़ा सा स्पाउस को बीमार भी कर सकते हैं। छोटी मोटी यात्रा के लिए आपका स्पाउस आपको तंग कर सकता है, या मूड बन जाए तो यात्रा कर लीजिए। तो इस तरह की स्थिति रहेगी। अगर बिजनेस कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ के करें, क्योंकि बुध है और शुक्र के घर आया, शुक्र की तो अपनी राशि है, चलिए शुक्र वहाँ बैठे भी हैं, शुक्र और बुध की युति है, दोनों बहुत अच्छी रहेंगी, यानी कि आपके घर में कोई रिश्तेदार भी आ सकता है, तो ऐसी स्थिति बनने वाली है। तो मेष राशि वालों के लिए ये गोचर शुभ है, बुरा नहीं है, बट हाँ बचकर रहिए। अगर आप अपनी पत्नी, अपने जीवन साथी की सेहत का ध्यान रखेंगे तो ये बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों के लिए ये आ रहे हैं सिक्स्थ हाउस में। अब सिक्स्थ हाउस में बुध क्या करने वाले हैं? सिक्स्थ हाउस में रोग, ऋण और शत्रु के भाव में आए हैं, पंचमेश होकर। तो कहीं ना कहीं ये संतान को रोग की रोग दे सकते हैं, संतान की हेल्थ को इशू दे सकते हैं, संतान को किसी तरह की कोई हेल्थ इशू रह सकती है, उसका आप ध्यान रख कर चलें। क्योंकि यहाँ पर बुध जो है वो पंचमेश भी हैं, लेकिन बारहवें घर के स्वामी भी हैं, तो ऐसी स्थिति है, सेकंड हाउस के भी स्वामी हैं, तो ऐसे में संतान के ऊपर खर्च भी हो सकता है और वो कोई बीमारी पे खर्च हो सकता है, तो इस तरीके का, इसलिए सोच समझ कर खर्चा करें। अब बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों के लिए पंचम में आ रहे हैं, पंचम में आ रहे हैं, बुध बहुत अच्छा है। पहले अपनी राशि में चौथे घर में ये उच के चल रहे थे, अब पंचम में आ गए। लेकिन शुक्र जो है वह यहाँ पर मिथुन राशि के लिए खर्चे का भी कारक है, संतान का भी है और खर्चे का भी है। तो ऐसे में घर परिवार पर, संतान पर खर्चा हो सकता है। अब बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों के लिए ये बन बैठे हैं चौथे घर में। चौथे घर में आए हैं, छोटी छोटे बहन भाई का घर आना, छोटे बहन भाई का अगर किसी कहीं दूर जॉब करते हैं तो हो सकता है वो घर आएँ, तो एक अच्छा सा अनुभव इन्वॉल्वमेंट रहेगा मदर के साथ, अपनी छोटे बहन भाइयों के साथ एक अच्छा सा इन्वॉल्वमेंट रहेगा और खुशी रहेगी घर में। क्योंकि शुक्र और बुध की युति, एक बुध है जो अड़ियल है जिसे कोई परवाह नहीं है, एक शुक्र है जो समझदार भी है और खूबसूरती का कारक है, चटपटे का कारक है, तो यानी कि एक छोटी सी पार्टी हो सकती है। और अब बात करते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों के लिए आ रहे हैं थर्ड हाउस में। थर्ड हाउस में शुक्र हैं, लगन के मित्र नहीं है, दसवें घर के स्वामी हैं, यानी अपने कार्य के लिए यात्रा हो सकती है। अगर किसी से पैसे लेने हैं तो उसके लिए यात्रा करनी पड़ सकती है, क्योंकि सेकेंड हाउस धन भाव के स्वामी हैं और आए हैं थर्ड हाउस में, तो छोटे बहन भाइयों का सहयोग मिल सकता है। कम्युनिकेशन से जुड़ा कोई कार्य कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट से जुड़ा कोई कार्य करना चाहें तो कर सकते हैं। अब बात करते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों के लिए स्वामी धन भाव में चले गए अपने मित्र की राशि में, तो ये एक अच्छी स्थिति है। थोड़ा सा बैलेंस बनेगा, क्योंकि बुध शुक्र यहाँ पर मित्र हैं, भागेश भी हैं और कहीं ना कहीं ये बांधक भी हैं, तो इसलिए थोड़ा सा अपने खर्चे को कंट्रोल करके चलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो कहीं ना कहीं आपको फाइनेंशियली दिक्कत हो सकती है, खर्च आप अपना ऊपर ही करेंगे, तो इस चीज़ का ध्यान रख कर चलें। अब हम बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों के लिए बुध खर्चे के कारक हैं बारहवें घर के, और आ गए हैं आपके लगन में, तो खर्चा होगा, अपने ऊपर होगा, और शुक्र भी वही हैं, तो यानी किसी अपनी खुशी के लिए आप खर्चा कर सकते हैं। अब ये खर्चा किस चीज़ के ऊपर करेंगे ये आप देखते हैं कि आप गाड़ी लेते हैं, घर लेते हैं, घर रेनोवेट करवाते हैं या कोई यात्रा करते हैं। इसमें विदेश यात्रा हो सकती है क्योंकि बुध बारहवें घर के स्वामी हैं।
और साथ में भागेश भी हैं। तो ऐसे में यात्रा का योग बन सकता है, तो यात्रा कीजिए। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों के लिए ये आ रहे हैं बारहवें घर में। यहाँ बुध लाभ के स्वामी हैं, अष्टमेश भी हैं और अब द्वादश भाव में चले गए हैं बारहवें घर में। यहाँ खर्चा हो सकता है और खर्चा हेल्थ इशू पे हो सकता है, कोई सडनली कोई पुरानी बीमारी है वो परेशान कर सकती है। और क्योंकि लाभ का स्वामी भी खर्चे में चला गया, यानी कि जो धन आ रहा है, जो आपकी सोर्स ऑफ इनकम है वो खर्चे में जा रही है, तो अननेसेसरी खर्चा आने वाला वृश्चिक राशि वालों के लिए, वो ध्यान रखें। कोशिश करें अपनी सेहत का ध्यान रखें, किसी से कोई उलझन उलझे नहीं और किसी भी बात से झगड़ा ना करें, ताकि अपनी सेहत बनी रहे उनकी। अब बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों के लिए आ रहे हैं लाभ भाव में। यहाँ पर दसवें घर के स्वामी होके बुध लाभ भाव में आ रहे हैं, यानी जो आप कार्य कर रहे हैं उससे आपको लाभ होगा। लाभ भाव का स्वामी लाभ भाव में ही बैठा है शुक्र, तो ऐसे में शुक्र का वही होना और कर्म भाव का भी स्वामी आगे जा रहा है लाभ भाव में, तो लाभ होगा। सडनली किसी किए पुराने कोई काम किया हो आपने, उस पर आपको लाभ मिल सकता है। यहाँ अगर आपने इंटरव्यू दिया है तो हो सकता है अब आपके लिए जॉब के लिए कॉल आ जाए, आपको इंटरव्यू लेटर मिल जाए। अब बात करते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों के लिए भाग्येश हैं बुध, पर छठे घर के स्वामी भी हैं, लेकिन अब गए हैं अपने मित्र की राशि में दसवें भाव में। तो यहाँ पर पत्नी के साथ रिलेशन अच्छा रहेगा, घूमने फिरने का योग बन रहा है क्योंकि यात्रा के कारक है नाइन्थ हाउस, और यहाँ पर रोग भी है, यानी थकावट भी दे सकती है कहीं ना कहीं यात्रा आपको। तो यात्रा करें तो अपनी सेहत का ध्यान खास रखें, अगर आपको कोई इशू है तो उसकी मेडिसिन साथ लेके चलें ताकि आपको कोई इशू ना रहे। बाकी ये गोचर बहुत शुभ है आपके लिए, अपनी राशि में है, दसवें घर में है, तो कोई खूबसूरती से कनेक्टेड, इवेंट से कनेक्टेड, कोई घर में सगाई या शादी का योग अगर बन रहा है तो वो आप करवा सकते हैं बच्चों की, या आपकी खुद की अगर शादी का योग बन रहा है तो वो भी एक अच्छी चीज़ है। तो कोशिश करें इस समय का पूर्ण लाभ लें। अब बात करते हैं मकर राशि कुंभ राशि के वालों की, सॉरी कुंभ राशि वालों के लिए शुक्र सुख भाव के और भागेश हैं और आए हैं भाग्य भाव में। बुध पंचमेश होकर भाग्य भाव में आकर बैठ गए हैं, तो ये एक सुंदर स्थिति है। यहाँ पर संतान का योग भी बन रहा है, यहाँ पर हाई स्टडी का योग भी बन रहा है, यानी कुछ नया सीखने को मिलेगा। अब सीखने को क्या मिलेगा? बुध कनेक्टिविटी के कारक हैं, डिजिटल मार्केटिंग के कारक हैं, जीवा के कारक हैं, बोलने के कारक हैं, बुद्धि के कारक हैं। तो ऐसे में भाग्य भाव में आना, यानी कि आप बोलकर कोई कार्य कर रहे हैं, कोई चीज़ जिसको आप सजा रहे हैं और वो उसकी खूबसूरती को बढ़ा रहे हैं और वो आपके सुख भाव को भी देख प्रभावित कर रहा है, यानी कि आप अपने सुख के लिए किसी चीज़ की क्रिएटिविटी कर रहे हैं।
तो ये आपके लिए गोचर बहुत अच्छा रहने वाला है। अब बात करते हैं मीन लगन वालों की, मीन लगन, मीन राशि वालों की। इनके तो अष्टम के स्वामी हैं शुक्र और थर्ड हाउस के कारक हैं। यहाँ पर बुध सप्तमेश होकर अष्टमेश में चले गए हैं। अष्टमेश है हमारे स्पाउस का पैसा, आपका ससुराल। अब वहाँ पर शुक्र आए हैं और साथ में बुध आ गए हैं, यानी कि ये बता रहे हैं किसी की शादी का योग बन सकता है या जीवन साथी से आपको लाभ हो सकता है। तो जिनकी वाइफ्स जॉब कर रही हैं उनको अच्छा सा कोई गिफ्ट मिल जाएगा, या कोई मेल अपनी वाइफ को कोई अच्छा सा गिफ्ट कर देगा, क्योंकि सडननेस है, सडनली कोई हेल्थ इशू भी हो सकता है, इसको गिफ्ट के साथ ही ना जोड़ें। बट हाँ, क्योंकि अपनी राशि में आ रहे हैं, अपनी मित्र की राशि में आ रहे हैं, तो शुभता ज़्यादा है। अष्टमेश का रिजल्ट तो थोड़ा बहुत रहेगा ही, शुक्र अपनी राशि के हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ देंगे ही। बट हाँ, ओवरऑल ये गोचर सभी राशियों के लिए बहुत अच्छा है। शुक्र अपनी राशि में है और बुध अपने मित्र की राशि में आए हैं। ये गोचर हर किसी को कुछ ना कुछ अच्छी अनुभूति देने वाला है। तो ये जो मैंने अभी आपको गोचर बताया है, ये उनके लिए ज़्यादा फेवरेबल है जिनकी बुध की और शुक्र की दशा चल रही है या अंतर पर्यंतर में कहीं बुध शुक्र आ रहे हैं, तो वो उन सबको अच्छे लाभ देने वाला है। बुध और शुक्र के लिए सबसे अच्छा उपाय है माँ लक्ष्मी को आप इत्र चढ़ाएं, माँ लक्ष्मी को कमल के गुलाब के फूल अर्पित करें। श्री सूक्तम का आप पाठ कर सकते हैं। श्री सूक्तम का पाठ मैं हमेशा बताती हूँ, ये हर कोई कर सकता है और एक बार पढ़ने के बाद हर इंसान उसे बार बार पढ़ना पसंद करता है क्योंकि उसकी वर्डिंग बहुत अच्छी है। तो अच्छा है आप उसे पढ़ें, आप उसका पाठ करें। एक पाठ का संकल्प ले सकते हैं, पांच पाठ का संकल्प ले सकते हैं, वो आपकी अपना सामर्थ्य है। और भोग में आप मीठी सफ़ेद मिठाई लगा सकते हैं, अनार लगा सकते हैं, सेब लगा सकते हैं, खीर बना सकते हैं, साबूदाने की खीर बना सकते हैं, जो माँ लक्ष्मी को पसंद है। और वैसे भी आगे दिवाली आ रही है तो अभी से आप प्रैक्टिस कर लें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। आप सबके लिए बहुत अच्छा है। श्री सूक्तम हर किसी के लिए अच्छा है, हर गृहस्थ जीवन के लिए पूरी तरह से सुखमय है। वो आपकी फाइनेंशियली, आपकी पति पत्नी के बीच के संबंध, आपके घर की हर तरह से नेम, फेम और Prosperity को मल्टीप्लाई करते हैं। तो हमारी शुभकामनाएं आप सबके लिए यही है कि आप श्री सूक्तम का पाठ करें, माँ लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा बनी रहे, आप सबके ऊपर हमारी यही ब्लेसिंग है। तो इस गोचर का लाभ लीजिए। जय माता दी।